मूवी की स्टार्ट में हम एक आत्मी को लगातार पागलों की तरह जंगल में भागते हुए देखते हैं जहां उसे फैरी का स्केलेटन मिलता है जिस पर लिखा हुआ था पॉइंट ओफ नो रिटर्न और तब ही अंधेरा होती ही सारे पंची उड़ जाते हैं जहां मीना नाम की एक लड़की को हम देखते है जो एक पैटि स्टोर में काम करती है वहीं स्टोर का मालिक उसे एक तोते को जू में ले जाने का ओरडर देता है अगले दिन मीना जू के लिए निकल जाती है जहां वो गलती से जंगल की ओर मूर जाती है यह वहीं जंगल होता जहां हम उस आदमी को देखते हैं जिसे कोई गठे में ले गया था तभी अचानक पजिंदे उरने लगते हैं और जमीन तेजी से इलने लगती है मीना और डर जाती है तभी मीना को एक बुड़ी ओरत दिखती है जिसने मीना मदद मांगती है पर बुड़ी ओरत नहीं रुकत खड़ा करके बोलती है कि कोई हमें देखने आ रहा है पर मीना को कुछ समझ में नहीं आता तब बूरी औरत उसे बताती है कि हमें वाचर्स देखने आ रहे हैं इसके बाद वहाँ कुछ आवाजे होती है और मैडलीन उसे बताती है वाचर्स उसे देखकर वहाँ खुश है और ताली बचा रहे हैं पर मीना को तो कोई नहीं दिखता आगले सुबह सब बाहर निकलते हैं जहां से मीना अपने तोटे को लेकर निकल जाती है वहाँ उसे भी वही साइन दिखता है यानि points of no return और इसकी बाद मीना उसी लड़की की तर्यार सूरज को देखते हुए आगे बढ़ती है और वो इसमें काम्याब नहीं हो पाती है मीना उसी घर की और वापस आ जाती है जहां मैडलीन उसे हिम्मत देती है और उसे वही sign point of no return का दिखाती है जिसे एक प्रोफेसर ने बनाया हुआ था वहीं अगले सीन में हम कीरा और मीना को खाना इकटा करते देखते हैं जहां कीरा उसे एक गटा दिखाते हुए बोलती है दिन की वक्त वाचर सिनी में रहते हैं तभी कीरा उसे बताती है कीरा का husband वहार रास्ता ढूने के आया है यहां हम देखते है की कीरा का husband और कोई नहीं बलकि वही आत्मी होता है जिसे हमने मुवी की start में भागते हुए देखा तब ही मेडिलीन अप मीना को कुछ रोल बताती है जिसमें उसे रात की वक दर्वाजा खूलने को मना करती है और साथी मीरर की तरफ कमर ना करने को कहती है और तीसरा वो उसे गठे के पास जाने को मना करती है पर उसी रात मीना अपनी कमर मीरर की तरफ करके सो जाती है जिससे वाचर्स गुस्ता हो जाते हैं और मीरर में आवाजे करने लगते हैं वही सोर सुनकर मैडिलीन भी उट जाती है जो मीना को मीरर के सामने खड़ा करती है जिसके बाद सबसांत हो जाता है अब अगली सुगा मीना और डैनियल सिकार के लिए जाते हैं जहां मीना गठे में जाती है और बाहर से डैनियल रसी पकड़े होता है गड़े में मीना को बहुत सारा इंसानों का समान मिलता है जिसे वो बाहर निकाल देते हैं तभी मीना को गड़े में उंगलियां दिखाई देती है जिसे वो काफी ड़ जाती है और बाहर आकर सारा समान से फाउस ले जाती है वही मैडलीन समान को देखकर उनसे पूछ ताश करती है पर मीना कुछ नहीं बताती और डैनियल के साथ मिलकर समान में मिले कैमरा को घर के बाहर लगा देती है सबी उनके दरवाजे पर नौक होती है और सब घबरा जाते हैं और कीरा के हस्बेंड की आवाज सुनाई देती है पर मेडिलीन उसे रोख देती है और बोलती है तुम्हारा हस्बेंड नहीं है और मेडिलीन के कहने पर वो उसे बुक के बारे में बोस्ती है पर बाहर से कोई जवाब नहीं आता सबी वाचर्स गुसे में होते हैं जो सब तोड़ने लगते हैं और सब सीसे के सामने खड़े हो जाते हैं और वाचर्स वहाँ से चले जाते हैं अब मीना मैडिलीन को सब बता देती है और गुसे में मैडिलीन सारा समान वापस करटे में फेक देती है वही सरदियां सुरू हो जाती है पर मीना अभी भी जंगल से बाहर निकलने का रास्ता ढून रही होती है खाने की गमी के चलते हैं अब सब अपना मांसिक संतुलन कोने लगते हैं जहां डैनियल और मैडिलीन का जगड़ा हो जाता है और डैनियल मीना को मैडिलीन को बाहर छोड़ देता है जहां वो दोनों एक घने पेर की नीचे छुपकर अपनी जान बचाते है यही हम वाचर्स की एक जलब देखने को मिलती है जो काफी पतले और डरावने होते है वही वाचर्स को भी पता चल जाता है कि मीना और मैडिलीन वहाँ नहीं है तो वो उने ढूनने लगते है मौका देखकर यह दोनों दुबारा सीफा उसका दरवाजा खट-कटाते है इस पर डैनियल दरवाजा खोल देता है तब मैडिलीन उन सब को बताती है कि वो इनी क्रियाचर की खोल में यहां आई थी और असल में यह फैरीज है और हमें देखकर हमारी तरह बनना चाहते है तब ही वहाँ वही वाचर्स आ जाते है और दरवाजा जोड-जोड से खट-कटाने लगते है तो डैनियल को फर्स में एक जगा उपर नीचे लगती है अब सारी लोग उसी बंकर की अंदर चले जाते हैं और बंकर का दरवाजा बंद कर लेते हैं बंकर के अंदर बहुत सारे खाने की समाने टेकनोलोजी और समान मौजूद होता है वही मीना को एक कंप्यूटर मिलता है जिससे उन्हें पता चलता है कि यह जगा डॉक्टर मॉर्टिन द्वारा बनाई गई थी वहाँ मीना को बहुत सारी वीडियो देखने को मिलती है जिसके बाद आकरी वीडियो में उन्हें जंगल से बाहर निकलने का रास्ता मिल जाता है इसके बाद सब खुश हो जाते हैं वहीं बंकर से बाहर आने में वो देखते हैं कि सब तबाह हो चुका है तब ही सब आगे बढ़ते है और मीना यहां अपने तोते को छोड़ देती है जिसके पीछे चलते हुए यह सब जंगल से निकल आते हैं और नदी तक पहुँच जाते हैं और तभी डैनियल मार दिया जाता है और बाकि सब कुछ नहीं कर पाते हैं जहां उसे मैडलीन का सच पता चलता है कि वो एक हाईबरिट फैरी है इसके बाद वो कीरा के पास आती है जो कि असल में एक मैडलीन होती है और मैडलीन असली कीरा को बेहोश कर देती है और मीना की तरफ बढ़ती है तमीना मैरिलीन को सच बताती है कि वो एक hybrid भारी है जिसके बाद मैरिलीन का जादू वापस आ जाता है और वो वहां से ओड़ जाती है वहीं मुवी के end में हम देखते हैं मैरिलीन को जो एक बच्ची के रूप में इंसानों के बीच में रह रही होती है